मैं बताने की कोशिश करूंगा कि लोन एप्लीकेशन का बैन होने का जो तरीका होता है वो अलग अलग होता है। ओके, उस स्थिति में अगर आप उस एप्लीकेशन वाले का पैसा नहीं देते हो तो आपका सिविल स्कोर डाउन भी जा सकता है, और अगर आप उस लोन एप्लीकेशन वाले का पैसा नहीं भी देते हो और वो लोन एप्लीकेशन अगर बंद हो गया है तो आपका सिविल स्कोर बढ़ भी सकता है। डिपेंड करता है कि एप्लीकेशन बंद कैसे हुआ है। ओके, इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को एक्सप्लेन में बताने की कोशिश करेंगे। आप सबके मन में हमेशा ही कंफ्यूजन रहता है कि अगर कोई भी लोन एप्लीकेशन बंद हो जाता है तो फिर उसका जो सिविल स्कोर है वो घटेगा या बढ़ेगा। आई I mean mean, कहने का मतलब ये कि कोई भी लोन एप्लीकेशन ऐसा हो जो हमारे कम्युनिटी गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते हैं तो वो लोन एप्लीकेशन जो है हमारे गवर्नमेंट के द्वारा बैन कर दिया जाता है। तो उससे अगर आप लोन लिए हो तो वो उसका जो सिविल स्कोर है वो आपका घटेगा या बढ़ेगा, इसी के रिगार्डिंग आज हम बात करने वाले हैं। ओके, मैं बताने की कोशिश करूंगा कि लोन एप्लीकेशन का बैन होने का जो तरीका होता है वो कुछ अलग अलग होता है। ओके, डिपेंड करता है कि एप्लीकेशन बंद कैसे हुआ है। ओके, इसका बंद होने का जो तरीका है वो क्या है। जैसे कि मैं बताने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स, सपोज हम दो उदाहरण ले लेते हैं, एक टिकटॉक का और एक पबजी का। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि टिकटॉक और पबजी दोनों ही इंडिया में बैन है, लेकिन टिकटॉक के बैन होने का तरीका कुछ अलग है और पबजी का बैन होने का तरीका कुछ अलग है। तो इसी प्रकार हम दोनों में कंपैरिजन देख लेते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग जानते हो कि टिकटॉक जो इंडिया में बैन हुआ है वो हमारे इंडिया के प्ले स्टोर से भी हट चुका है और इसका जो इंटरनेट कनेक्शन है ये भी बंद कर दिया गया है। अब हम दूसरे तरफ चलते हैं पबजी की ओर। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप लोग जानते हो कि पबजी सिर्फ प्ले स्टोर पर से हटा है, अदरवाइज अगर आप पबजी खेलते हो तो उसका जो इंटरनेट कनेक्शन है वो आपको मिलता रहता है। मेरे कहने का मतलब ये कि टिकटॉक कुछ इस तरह से बैन हुआ है कि वो इंडिया से एक भी रुपया अर्न नहीं कर सकता है, लेकिन पबजी कुछ इस तरह से बैन हुआ है कि वो इंडिया से पैसे अर्न भी कर सकता है। तो ये दोनों के बारे में कंपैरिजन तो आप लोग समझ ही गए होंगे। ओके, अब हम बात कर लेते हैं लोन एप्लीकेशन बैन होने के तरीका के बारे में। तो फ्रेंड जैसे कि आप लोग जानते हो कि बहुत सारे लोन एप्लीकेशन ऐसे हैं जिसका रूल रेगुलेशन तो सही रहता है, वो अपने गाइडलाइंस को भी फॉलो करता है, लेकिन क्लाइंट, कस्टमर या मर्चेंट अगर उस लोन एप्लीकेशन वाले को पैसा नहीं देते हैं तो उसके जो एजेंट है इतना कॉल पे कॉल करता है कि मतलब क्या होता है, कस्टमर काफ़ी ज़्यादा हरासमेंट फील करता है, जिसकी वजह से उसके जो यूज़र हैं वो सुसाइड भी कर लेते हैं, चाहे कभी कुछ भी कर लेते हैं, जिसकी वजह से उस लोन एप्लीकेशन को प्ले स्टोर पर से हटा दिया जाता है। ओके, जब वो लोन एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर से हट जाता है तो अगर आप उस लोन एप्लीकेशन वाले को पैसा नहीं देते हो तो आपका जो सिविल स्कोर है डाउन जा सकता है। तो फ्रेंड्स सभी को स्टेप बाय स्टेप समझेंगे कि आप किस स्थिति में पैसा नहीं देते हो तब जाके आपका सिविल स्कोर जो है वो अप चले जाता है। ओके, इसका अलग अलग तरीका होता है। सबसे पहले तो अगर कस्टमर को हरासमेंट मिलता है तो वो लोन एप्लीकेशन जो है प्ले स्टोर पर से हट जाता है। ओके, उसका जो लाइसेंस है वो एनबीएफसी से रद्द नहीं होता है। ओके, एनबीएफसी से लाइसेंस रद्द होने का मतलब ये होता है कि वो लोन एप्लीकेशन कस्टमर के साथ कुछ धोखाधड़ी करता है तब जाके एनबीएफसी से लाइसेंस रद्द होता है। अगर हरासमेंट कर रहा है तो सिंपली उसका जो प्ले स्टोर पर लोन एप्लीकेशन है वो हट जाता है। ओके, मतलब गवर्नमेंट का कहना है कि अगर आप किसी को पैसा दिए हो तो उसको आप ज़्यादा हरासमेंट नहीं कर सकते हो। कुछ कुछ लोन एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जो रिश्तेदार को कॉल करते हैं, बहुत सारे फ्रेंड सर्कल में कॉल करते हैं, क्योंकि आप लोग को पता है कि लोन एप्लीकेशन वाले आपका जो कॉन्टैक्ट है वो एक्सेस कर लेता है। मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाया था कि आप अपने लोन कंपनी के सिस्टम से कॉन्टैक्ट लिस्ट को कैसे डिलीट कर सकते हो, इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया था। अगर आप वो नहीं देखे हो तो हमारे चैनल पर विजिट करके देख सकते हो। ओके, आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स ये सब चीज़ों की वजह से जो लोन एप्लीकेशन बंद होता है ना हरासमेंट की वजह से, उसके बाद अगर आप लोन एप्लीकेशन वाले को पैसा नहीं देते हो तो आपका जो सिविल है वो डाउन जा सकता है। ओके, अब हम दूसरी तरफ चलते हैं कि कुछ लोन एप्लीकेशन वाले ऐसे होते हैं जो आपको पाँच सौ रुपया देते हैं और वन मंथ टू मंथ के बाद वो आपसे एक हज़ार रुपये मांगते हैं। सिंपल, आपको दिया कितना, पाँच सौ रुपये, और एक दो महीने के बाद आपसे मांग रहा है एक हज़ार रुपये। तो ये एक तरह से धोखाधड़ी हो जाता है। तो उस स्थिति में जो लोन एप्लीकेशन बैन होता है ना, तो उसका क्या होता है कि सबसे पहले तो वो प्ले स्टोर पर से भी हटता है, उसके बाद उसका एन बी एफ सी से लाइसेंस भी रद्द हो जाता है। जब ये दोनों चीज़ हट जाता है तो उसका एक तरह से हाथ पैर कुछ काम नहीं करता है। ओके, उस स्थिति में अगर आप उस लोन एप्लीकेशन वाले को पैसा नहीं भी देते हो तो आपका सिविल स्कोर पे कोई भी बैड इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, जहां तक आपका सिविल स्कोर बढ़ ही सकता है। ओके, कंपनी के द्वारा ये चीज़ डिपेंड करता है। ओके, तो फ्रेंड्स आप लोग समझ गए होंगे कि लोन एप्लीकेशन बैन होने के बाद आपका सिविल स्कोर किस स्थिति में घटेगा और किस स्थिति में बढ़ेगा। ओके, तो फ्रेंड्स ये चीज़ की आपको जानकारी होना चाहिए कि लोन एप्लीकेशन का बैन होने का जो तरीका है वो क्या है। जैसे कि मैंने आप लोग को एक उदाहरण भी देके बता दिया कि पबजी और टिकटॉक किस तरह से बैन हुआ था। ओके, अभी भी सेम वैसा ही रूल है। ओके, तो ये चीज़ का आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। So friends I hope you will like this video, then please also subscribe my channel. फिलहाल मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, अभी के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।